उत्तर प्रदेश में कानून व्यवस्था सुधारने की दिशा में मुख्यमंत्री Yogi Adityanath के निशाने पर साइबर क्रिमिनल्स हैं। सीएम योगी ने Cyber Crime करने वाले अपराधियों पर नकेल कसने के लिए अब Cyber Crime के खिलाफ प्रदेश में अभियान को और तेज करने का निर्देश दिया है। इसके साथ ही CM Yogi Adityanath ने गृह विभाग के टॉप के अधिकारियों को नशे के सौदागरों के खिलाफ और भी सख्ती करने को कहा है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक मुख्यमंत्री Yogi Adityanath ने उनतीस अक्टूबर को गृह विभाग के अधिकारियों के साथ एक बैठक की है। इस बैठक में उन्होंने बढ़ते Cyber Crime पर चिंता जताई और अधिकारियों को यह सख्त निर्देश दिया कि इस पर नियंत्रण करने के लिए वे हर संभव उपाय करें। बताया जा रहा है कि इसके लिए सीएम योगी ने हर जिले में साइबर थाना खोलने के साथ ही उसके संचालन पर भी नजर रखने को कहा है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक मुख्यमंत्री ने कहा कि हर जिले में साइबर थाना खुलने से इस अपराध से जुड़े मामले एक ही जगह पर दर्ज होंगे, जिससे उसकी जांच आसान हो सकेगी। उन्होंने इसके लिए पुलिस अधिकारियों को कार्य योजना तैयार करने को कहा है। बताया जा रहा है कि उत्तर प्रदेश में Cyber Crime पर लगाम कसने के लिए सरकार एक टूल का प्रयोग करेगी, जिसे आई I T Kanpur के वैज्ञानिकों ने तैयार किया है। आई I T के वैज्ञानिकों, प्रदेश के डी जी पी और अन्य वरिष्ठ पुलिस अधिकारियों के सामने इसका डेमो भी दे चुके हैं। उत्तर प्रदेश किसी राज्य का पहला पुलिस बल होगा जो इस तरह के टूल का इस्तेमाल करने वाला है। बताया जा रहा है कि इस टूल सिस्टम के माध्यम से police message, phone call, email से होने वाले साइबर अपराध का खुलासा कर सकेगी और अपराधियों तक पहुंच सकेगी। एन सी आर बी की ताज़ा रिपोर्ट के मुताबिक उत्तर प्रदेश में दो हज़ार उन्नीस में साइबर अपराध के ग्यारह हज़ार से ज़्यादा मामले दर्ज हुए थे और दो हज़ार बीस में भी ग्यारह हज़ार से ज़्यादा मामले पाए गए। लेकिन दो हज़ार इक्कीस में पिछले वर्ष की तुलना में साइबर अपराध के मामलों में लगभग बाईस दशमलव छह प्रतिशत की कमी आई थी। दो हज़ार इक्कीस में साइबर अपराध के आठ हज़ार आठ सौ उनतीस मामले दर्ज हुए थे। लेकिन अभी साइबर अपराध जिस तरह से बढ़ रहे हैं, ये सरकार के लिए चिंता की बात है। Times Now Navbharat digital की रिपोर्ट।